हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी लोग? तो सबको सबसे पहले गुड मॉर्निंग। तो अब बात करने वाले हैं कक्षा नौवीं के विषय हिंदी का जो आज पेपर होने वाला है उसका आइए हम आंसर देख लेते हैं, ठीक है। पेपर आप सभी को मिल ही गया होगा कहीं ना कहीं से, तो पेपर मिलना बड़ी बात नहीं है, उसका आंसर पता होना बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं और आंसर देखते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले क्वेश्चंस यहाँ पे देख सकते हैं, समय है तीन घंटे का, कक्षा नौवीं विषय हिंदी और वार्षिक परीक्षा 2021 पूर्णांक जो है 80 नंबर, 80 में 80 ले आना है। तो एक काम करते हैं, फटाफट से हम आंसर पे बढ़ते हैं और चलते हैं आंसर देखते हैं, ठीक है। अब चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ सीधे प्रश्न नंबर पाँच से। प्रश्न नंबर पाँच का जो है क्वेश्चन नंबर एक दिया गया है, कैदियों के हाथों में क्या होता है? कैदियों के हाथों में क्या होता था? तो कैदियों के हाथों में क्या होता था बताओ भाई। तो ये होता था हथकड़ियाँ, ठीक है, ये हो जाएगा हथकड़ियाँ, ठीक है। उसके बाद है वर्णों के बार बार आवृत्ति होने पर कौन सा अलंकार होता है? तो ये क्या हो जाएगा, अनुप्रास अलंकार, ठीक है। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, लेखक के अनुसार प्रेमचंद्र किसके साथ फोटो खिंचवा रहे थे? तो लेखक के अनुसार जो है प्रेमचंद्र अपनी पत्नी के साथ फोटो खिंचवा रहे थे, ठीक है। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है महाकाव्य में कम से कम कितने सर्ग होते हैं? तो महाकाव्य में जो है कम से कम आठ सर्ग होते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कबीर की प्रमुख रचना कौन सी है? तो कबीर की प्रमुख रचना की बात करें तो ये है बीजक, सुख निधन, होली, अगम, शब्द, वसंत, साखी और स्वप्न। ये जो है ये कबीर की प्रमुख रचना है। चलिए अब इसमें छः नंबर देख लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर पाँच का मैं जो है जो है क्वेश्चन करवा रहा हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का जो है छः नंबर अब देख लेते हैं। तो ये है, अन्य भाषाओं के संपर्क के कारण हिंदी में आने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो देखिए अन्य भाषाओं के संपर्क के कारण हिंदी में आने वाले शब्द जो है विदेशी या विदेशज कहलाते हैं, ठीक है। यहाँ तक किसी को डाउट, अगर डाउट होता है तो फटाक से आप लोग क्वेश्चन पूछ सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, लेखिका मृदुला मार्ग ने अपनी नानी को क्यों नहीं देखा था? क्योंकि वह स्वर्ग चली गई थी, ठीक है। ये क्या हो गया, ये हमने क्वेश्चन नंबर पाँच के जितने भी क्वेश्चन थे इसको हमने कर लिया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात का, ठीक है, अथवा जो है इसमें क्या दिया गया है, भक्ति काल के दो कवियों एवं उनकी रचनाओं के नाम लिखना है, ठीक है। तो भक्ति काल के दो कवि हम बता देता हूं मैं आपको। तो पहले हो जाएंगे कबीरदास, इनकी रचनाएं कौन कौन सी है तो उनके सामने एरो करके बेटा लिख लेना है फटाफट से, बीजक, वसंत, सुख निधन, होली, अगम आदि, ठीक है। उसके बाद तुलसीदास की बात कर लेते हैं दूसरे कवि, तो इनका हो जाएगा रामचरित मानस, दोहावली, हनुमान चालीसा और कवि लावली आदि, ठीक है। तो ये हो गए भक्ति काल के दो कवि और उनके रचनाएं हो गए। अब बेटा जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करो ताकि सभी लोगों के पास पहुंचे। समय बहुत कम है और हमको कवर बहुत ज़्यादा करना है, ठीक है बेटा। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबाना ना भूलो। अब चलो बढ़ते हैं आगे, यहाँ तक हमने सात क्वेश्चन कर लिए, ठीक है। अब यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, अब बेटा हम कर लेंगे क्वेश्चन नंबर छः, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर छः क्या है, तो क्वेश्चन नंबर छः की बात करता हूँ। तो क्वेश्चन नंबर छः है, कवि को कोयल से ईर्ष्या क्यों हो रही है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ कवि को कोयल से इस बात पर ईर्ष्या हो रही है कि कोयल हरे भरे वृक्ष की डाल पर रहती है, उसके उड़ने फिरने के लिए संपूर्ण आसमान है, जबकि कवि एक छोटी सी दस फुट लंबी चौड़ी काल कोठरी में एक कैदी का जीवन व्यतीत कर रहा है। तो इसीलिए जो है कवि को कोयल से ईर्ष्या हो रही है। ये जो है क्वेश्चन नंबर छः का आंसर है। आंसर नोट कर लो फटाफट से और जाके एग्जाम में गर्दा उड़ा दो गाइज, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। हमने क्वेश्चन नंबर पाँच कर लिए, छः कर लिए, सात कर लिए, अब क्वेश्चन नंबर आठ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि रसखान के काव्य की काव्य गल विशेषता बताइए, ठीक है। तो रसखान के काव्य की विशेषता हमें बतानी है, तो चलिए इसकी विशेषता जान लेते हैं, फटाफट से नोट डाउन करो। रसखान सौंदर्य पासक तथा रसिक थे। वे कृष्ण भक्ति से केवल प्रभावित ही नहीं थे, वरन स्वयं भी सच्चे कृष्ण भक्त थे, ठीक है। कृष्ण के सौंदर्य, वेशभूषा, मुरली तथा लीलाओं पर मुग्ध और जीवन से निहत्वार थे, किंतु उन्होंने स्वार्थ संवंश प्रकृति से ही काव्य रचना की और किसी किसी बंधन में नहीं पड़े, कभी किसी बंधन में नहीं पड़े, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर आठ, ठीक है। यहाँ तक किसी को बेटा कोई भी डाउट है कमेंट करो फटाफट से, और टेलीग्राम जल्दी से ज्वाइन कर लो, वहाँ पे इसका पीडीएफ बोलोगे तो पीडीएफ भी डाल दूंगा मैं, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं आगे, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है वीर रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। तो वीर रस की परिभाषा लिखनी है बेटा, तो वीर रस की परिभाषा लिख लेते हैं फटाफट से। तो जब किसी रचना या वाक्य आदि से वीरता जैसे अस्थाई भाव की उत्पत्ति होती है तो उसे हम क्या कहते हैं बेटा, उसे वीर रस कहते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए मैं बता देता हूँ, बुंदेलो हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। ये सभी लोगों ने पढ़ा होगा, झांसी की रानी पे था। तो ये क्या है, वीर रस है, ठीक है। कविता का जो है एक रूप है वीर रस की, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। तो ये है क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर है। तो मैंने यहाँ पे नौ क्वेश्चंस का आंसर जो है फटाफट से करा दिया, ठीक है। अब बाकी जो बच रहे हैं ये अगले पार्ट में कराऊंगा, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से शेयर करो, लाइक करो और कमेंट ठोको फटाफट से, और मिलते हैं अगले वीडियो में।